श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिती ले कर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यदा प्रभावित करती है और उसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन मिद्रमा घुटर हाउस में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बढ़ुतरी करने वाला है जी हाँ इस समय में आप स्वस्तर होगagnे और मस्तर होगे बिमारियों से आप दूर ही रहोगे इस समय में आपकी शरीर कि उर्जा भी बहुत ज्यादा रहेगी और मैं की काम करने की गती भी बढ़ेगी इस समय में उन लोगों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है जो अपना व्यापार छोटी-छोटी यात्राएं से करते है यानि उन्हें व्यापार करने के लिए छोटी-छोटी यात्राएं करनी पड़ती है इस समय में यात्राएं होने के योग बन रह खास करके छोटी यात्राय आपको लापकारी सिद्ध होगी। दोस्तो इस दिन भाग्य का साथ भी आपको जरूर मिलेगा। जी हाँ भाग्य इस समय में आपके साथ रहेगा। चंद्रमा इस दिन नवम भाव को देख रहे है। चंद्रमा की नवम भाव पर दुष्टी होने से दिन आप के लिए भाग्य शाली रहने वाला है। लेकिन चंद्रमा पराक्रम छेत्र में गोचर कर रहे है। उस वज़े से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी कापी करनी पड़ सकती है। व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाब होने वाला है प्यापारियों के लिए निवेश करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा निवेश कर सकते हैं इस समय में निवेश करने से अच्छा लाब होने की संभावना रहेगी। इस समय में आप धार्मी कृत्ति के नजर आओगे। धर्म कर्म के काम में आपकी रुची बढ पाओगे इस समय में अगर आपके छोटे भाई बहन हैं तो उनके साथ आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे जी हाँ उनके साथ कोई अनबंधी तो वो तो पूरी तरे से समाप्त हो जाएगी और आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे एक दुसरे के प्रती प्यार अगर कोई पुरानी अन्बन थी तो वो समाप्त हो जाएगी अगर स्टूडन्स की बात करते हैं विद्यारतियों की बात करते हैं तो इस समय में स्टूडन्स को इस दिन खास ध्यान रखना होगा इस समय में आप भाग्य के भरोसे बिल्कुल भी ना बैठे जी हाँ भाग्य क भरों से बैटने से कुछ नहीं मिलने वाला, इस समय में students जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे results ला पाएगे, जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा students के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा, students को इस समय में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं करना चाहिए, जिस तरह से सारी चीजे चल रही है उसी तरह से चले तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अगर पर्सनल लाइब की बात करते हैं लव लाइब की बात करते हैं तो ये समय लव लाइब के लिए भी बेहतरीन है। गूमने फिरने के लिए लाइफ को एंजोई करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करे इस समय में नए रिष्टे बन सकते है और पहले से बने हुए रिष्टे और मजबुत बनेंगे जो लोग अविवाहित है उन्हें भी अच्छे रिष्टे आने की इस समय में समभावना रहेगी समय का अच्छा उपयोग जरूर करे इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली म बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छे रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थित प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलत जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्यो के आप अपने जूते चपलों को उनकी जगह पर ठीक प्रकार से रखे, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आते हैं, कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं, यह तो बहुत ही गलत है, साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देतें, लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत ज़रुरी होता है, और ज जूते चप्पल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं। तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखें। गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है। इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखें। जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है। दोस्तो नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे। क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी। इस वज़े से घर के चट को पूरी तरह से साप सुतरा रखें। साथ ही के दोस्तो हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है। वह जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है। वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही। जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही। लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी। क्युकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़चेड़ा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडिका जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्या मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर निगेटिविटी दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटना ये घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद